Hello guys, good morning, how are you? कैसी चल रही है आप लोगों की पढ़ाई? पहले से बेटर? चलिए, वैसे तो मुझे थोड़ा टाइम पीरियड <clears throat> कभी कभार कम मिल पाता है, लेकिन मैंने देखा कि बहुत सारे बच्चे आजकल का जो टाइम ड्यूरेशन है कुछ ऐसा है, जितने बच्चे मेडिकल आईआईटी की तैयारी कर रहे हैं उनको, क्योंकि सिलेबस ही इतना होता है कि हम लोग क्लास में बहुत ज़्यादा नहीं बता पाते, तो बीच-बीच में पहले स्टार्टिंग में बनाता था, लेकिन कुछ अभी ऐसा ही चल गया था, ठीक है ना। तो वीडियो आपके लिए टेन मिनट्स के लिए, फाइव मिनट्स भी नहीं, आज आपको टेन मिनट्स समझाते हैं। देखिए क्या होता है, ये टाइम ड्यूरेशन कुछ ऐसा चल रहा है कि अब आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं, JEE वालों के तो अप्रैल में हैं और NEET वालों के मई में हैं। क्या होता है कि अभी भी थोड़े बच्चों की आदतें तो शुरू से ही हैबिट्स सही हैं, कुछ बच्चों की थोड़ा सा कोशिश तो अपने लेवल की वो सही कर रहे हैं, क्योंकि हर बच्चे का अपना एक लेवल होता है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। दूसरी चीज़, वो अपने लेवल से ही अपनी मेहनत करता है। सारे बच्चे एक जैसे हों, एक जैसे रिजल्ट आए, ऐसा पॉसिबल नहीं है। आप लोग, हर कोई बच्चा अपने आप में यूनिक है, ध्यान रखना। जब आप तैयारी करते हो तो कई सारी चीज़ें आपके डाउट आते हैं मन में, क्या होगा, कैसे होगा, और जब थोड़ा टाइम पास आता रहता है तो आपको और परेशानी हो सकती है। तो परेशानी ना हो इसके लिए मैं बार-बार पाँच से दस मिनट के वीडियो अब जनरली डालता रहूँगा, ठीक है। <clears throat> तो देखिए होता क्या है इसमें, सबसे पहले तो आप अपने मन में एक चीज़ बैठा लो। जैसे आपने अभी JEE वालों ने एग्ज़ाम दिया था, तो कुछ बच्चों ने पंद्रह से बीस दिन पहले बहुत अच्छी पढ़ाई की थी, फिर ऐसा सोचा था जिस दिन एग्ज़ाम हुआ था कि भाई आज से पूरी रात पढ़ेंगे। अब आप लोग ओरिजिनली मुझे बताओ कितने बच्चे पूरी रात पढ़ रहे हैं, क्योंकि आपने जिस दिन एग्ज़ाम दिया था लोहा उस दिन गर्म था, चोट उसी दिन मारनी थी। <clears throat> हाँ, उसमें से मात्र दो परसेंट, उसमें से ओनली टू परसेंट ऐसे होंगे मेरे हिसाब से जो जिन्होंने सोचा भाई अब मेरा पेपर थोड़ा सा कम है, परसेंटाइल मुझे भी दिख रहा है, अब अप्रैल वाले में मैं खींचूंगा, तो वो उस दिन से लगे होंगे। बाकी अट्ठानवे परसेंट बच्चा फिर वही अपने पुराने ढर्रे पे आ चुका होगा। ऐसे ही NEET वाले बच्चे, हालांकि देखिए एनटीए वालों ने तो अपनी डेट निकाल दी कि भैया मैंने तो सेवन मई को लेना है, अब आप समझो जो जानो वो आप समझो। उसमें बच्चा सोच रहा है भाई अभी तो बहुत दिन है, अब पता भी नहीं है मई में होगा भी नहीं होगा, क्योंकि पीजी का कैंसिल हो गया, हो सकता है हमारा भी कैंसिल हो जाए।
तो देखिए बच्चों, मैं आपको बता देता हूं अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे कि आदमी कौन अच्छा है, हर चीज टाइम पे कर ले। बार बार मैं इस चीज को कहता रहता हूं, टाइम बहुत, आपने एक कहावत सुनी होगी, समय बहुत बलवान है, अच्छे अच्छों को ढीला कर देता है, अच्छे अच्छों को बना देता है। तो ध्यान रखिएगा, अगर आप आज मेहनत करेंगे तो कल के रिजल्ट की उम्मीद रख सकते हो। अगर मेहनत नहीं कर रहे हो, आप एक साथ एग्जाम आ जाएंगे और तब अपने आप को झोंकोगे तो आप परेशानी में रहोगे ही रहोगे। जैसे कुछ बच्चे ड्रॉपर्स होते हैं, लेकिन वो अब सीरियस होते हैं लास्ट में मोमेंट में जा करके, तो फिर सोचते हैं चलो अगले साल और। तो कहने का मतलब ये सालें चलती रहेंगी। दूसरी वाली बात मैं आपको यहाँ पे ये बता रहा हूँ कि सारे बच्चे डॉक्टर या मतलब एमबीबीएस ही करें या बीटेक ही करें, ऐसा भी कोई ज़रूरी नहीं है। तो अगर आपको लग रहा है तो एक अपनी कोई ना कोई आपकी हैबिट होगी, हो सकता है किसी की स्पोर्ट्स की हैबिट हो, हो सकता है किसी की जो है ऐप बनाने की हैबिट हो, कंप्यूटर में लगे ही रहना है, वो भी अपनी एक आदत है, उसको भी कैरियर बनाया जा सकता है। आज की डेट में पेरेंट्स भी बहुत समझदार हो चुके हैं, ध्यान रखना, और पेरेंट्स के साथ साथ बच्चा भी समझदार हो चुका है। उस तरीके का बच्चा नहीं रहा है जब हमें सिक्स क्लास में तो ए बी सी डी सिखाई जाती थी, हाँ भाई शुरू हो जाओ, ए फॉर एप्पल। आजकल बच्चा नर्सरी से सीख करके आ रहा होता है। तो कहने का मतलब ये है, और ट्वेल्थ करते करते तो वो इतना समझदार हो जाता है कि वो अपने लेवल से ही चलता रहता है। तो मैं यहाँ जो बात कर रहा हूँ आपसे, <coughs> एक अपनी आदत बनाएं, बी ऑप्शन जरूर रखें, ध्यान रखना। दूसरा, <coughs> आप अपना बेस्ट दें। अगर होता है सिलेक्शन बहुत अच्छी बात है। अगर आपने गोल दो साल का बना रखा है, भाई ठीक है इस बार मैं पेपर दे रहा हूँ ट्वेल्थ का, अगली बार एक बार ड्रॉप और लूंगा। मान लीजिए कुछ बच्चे ड्रॉपर्स हैं, अब NEET में किसी बच्चे के 400 प्लस नहीं आए, मेरे हिसाब से उसको ज़्यादा ड्रॉप नहीं मानने चाहिए, लेकिन फिर भी अगर उसको कॉन्फिडेंस है अपने आप पे कि मैं कर सकता हूँ तो ड्रॉप लेने चाहिए, क्योंकि देखिए ड्रॉप से भी ध्यान रखना ईयर जाती रहेंगी और फिर एक तरीके का जो प्रेशर पूरी ज़िंदगी बना रहता है कि यार मैं उस समय एडमिशन ले लेता तो ज़्यादा सही रहता, तो फिर वो बना ही रहता है। जैसे मैं एक स्टोरी सुनाना यहाँ पे चाहूँगा। एक मेरी स्टूडेंट थी, अब उसने क्या किया कि जैसे मान लो ड्रॉप लिया मेडिकल में, पहला ड्रॉप हुआ, ठीक है जी 250 आए, फिर दूसरा ड्रॉप हुआ फिर 350 आए, तीसरा ड्रॉप हुआ फिर 300 आ गए, फिर नेक्स्ट ड्रॉप हुआ, तो मतलब ड्रॉप फोर ईयर ड्रॉप हो गया। तो मतलब उसके साथ के बच्चे को ज़्यादा चले गए। अब उसको थोड़ा सा ये लाइफ में कई बार मैं देखता रहता हूँ तो कहीं ना कहीं तो ये परेशानी रहती है कि जो ड्रॉप है वो भी लेना मेरे हिसाब से उतना ज़्यादा नहीं है जितना आप सोचते हैं। अगर आपको लगता है कि मार्क्स आपके हर बार बढ़ रहे हैं, मान लीजिए पहली बार में आपके 400 आए, फिर आपने दूसरी साल किया 500 आए, तो आपको डेफिनेटली तीसरी साल अटेम्प्ट करना चाहिए, हो सकता है 600 आ जाए। लेकिन बार बार आप अगर जो फ्लक्चुएट हो रहे हैं आपके मार्क्स, पता लगा पहले आ रहे हैं फिर जा रहे हैं, तो ये जो है कंडीशन आपको कहीं ना कहीं पूरी ज़िंदगी आ, मतलब सोचने के लिए आ, कर सकती है कि भाई मैंने वहाँ पे गलत डिसीजन हुआ मेरा। ठीक है, तो आप लोग गलत डिसीजन ना लो, उसके लिए मैं ज़िंदगी जीने के थोड़े से तरीके जो अपने एक्सपीरियंस से जानता हूँ, वैसे मैं नहीं जानता, लेकिन अपना जो एक एक्सपीरियंस है वो आपके साथ कंटिन्यूस वे में शेयर करता रहूँगा। और बार बार मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए इसमें क्या होता है, इसमें ये नहीं है कि नहीं नहीं मुझे 650 मार्क्स लाने लाने मेडिकल में, मुझे 99 परसेंटाइल लाने लाने IIT-JEE में। अगर आप ऐसा सोचते हैं तो ध्यान रखना, मार्क्स का तो पता नहीं है मुझे कि आपके आएंगे या नहीं आएंगे, लेकिन मैं इतना ज़रूर कह सकता हूं अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे कि आप प्रेशर में ज़रूर आ जाओगे। और ध्यान रखिएगा, कोई भी चीज़ जब हम लोग प्रेशर में करते हैं उतना अच्छा नहीं कर पाते। कई बार आपके क्वेश्चन आते हुए भी गलत चले जाएंगे क्योंकि आप अंडर प्रेशर में आ जाओगे। ठीक है, ये लाइफ का ट्राई एंड टेस्टेड नुस्खा है। तो इसलिए अपने आप को कभी भी उस बाउंड्री में ना ले जाएं कि मैं 700 करूंगा, मैं टॉप करूंगा, ये करूंगा, मेरे इतने परसेंटाइल आएंगे। उस कैटेगरी में अपने आप को बिल्कुल ना रखें। कूल माइंड होकर के अपनी स्टडी करते रहें। दूसरी वाली बात ध्यान रखना, कंपटीशन ज़बरदस्त है, आपको जितना बेस्ट देना है इस बार ही दे लीजिए, अगली बार का कोई पता नहीं है। ठीक है, अगली बार के लिए मत सोच के रखिए कि चलो यार ये साल तो ऐसे ही है, अगले साल देखेंगे, तो ये बिल्कुल ना सोचें। और कुछ बच्चे जो इस बार ट्वेल्थ में अपीयर हो रहे हैं उनके लिए फिर कहूँगा कि वो भी क्रैश कोर्स को भी बहुत अच्छे तरीके से करें, क्योंकि आपने ट्वेल्थ का सिलेबस बहुत अच्छा कर रखा है, आपको इलेवेंथ का रिवाइज करने की ज़रूरत है। और जो बच्चे मेडिकल IIT-JEE aspirant हैं या किसी चीज़ में और भी एस्पायरेंट हैं, ध्यान रखना आपको कंटिन्यूस मेहनत करनी पड़ेगी। और लाइफ को जीने के कुछ रूल्स होते हैं जिनको हम डिसिप्लिन के नाम से जानते हैं। अब आप कहो कि सर मैं तो जो है क्या बोलते हैं, ज़िंदगी एकदम फ्री होकर के जीना चाहता हूँ। मैं भी कहता हूँ आपसे फ्री होकर के जियो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इतने फ्री होकर के जियोगे तो बाद में ज़िंदगी आपको इतना फ्री कर देगी कि आप फ्री फ्री हो जाओगे हमेशा के लिए। तो ध्यान रखिएगा, एक डिसिप्लिन, जितने बार भी आप जिनको बिजनेस टाइकोन या कुछ भी स्पोर्ट्स पर्सन या व्हाटएवर जो भी बोलते हो या जो भी सक्सेस लोग हैं, ध्यान रखना उस उनके कुछ ना कुछ रूल्स होते हैं, नहीं किए तो कहीं ना कहीं से लाइफ को जीने में थोड़ी सी दिक्कत तो हो सकती है। तो अपने कुछ रूल्स बनाएं, थोड़ा सा मॉर्निंग में मेडिटेशन करें, कुछ मेडिटेशन नहीं कर रहे हो तो स्पोर्ट्स खेलें, जिससे क्या होगा जब जब आप किसी चीज़ के बारे में ज़्यादा सोचोगे तो वो डाइवर्ट होंगी बात आपकी और आपको बड़ा अच्छा लगेगा। पूरा जो है दिन की एक्टिविटी है आपकी बहुत अच्छी होगी। क्योंकि जितने बार भी, जैसे मैं अभी आपको बता रहा था कि जो भी सक्सेस लोग हैं उनके हर पॉइंट होते हैं कि अब उनको ये करना है, हर चीज़ का टाइम होता है कि उनको पर डे का, आज की डे की प्लानिंग होती है, फिर उनकी वीक की प्लानिंग होती है, फिर उनकी मंथ की प्लानिंग होती है, फिर उनकी ईयर की प्लानिंग होती है, तभी वो लोग सक्सेस होते हैं। अगर नहीं है, फ्री होते रहते हैं तो वो फ्री अपने हिसाब से घूमते रहते हैं। मान लीजिए अननेसेसरी काम को भी करते रहते हैं, चलो ठीक है ये आ गया, ठीक है चलो कर लेते हैं। तो ये चलो कर लेते हैं में हमारी ध्यान रखना एनर्जी वेस्ट होती है, हमारा टाइम वेस्ट होता है और हम जो सक्सेस होना चाह रहे हैं वो उस पॉइंट पे नहीं पहुंच पाते हैं। तो बने रहिए हमारे इस चैनल के साथ और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं आपको पाँच से दस मिनट अपने लाइफ के एक्सपीरियंस बताता रहूँगा और ये भी बताता रहूँगा मैं कब कब कहाँ कहाँ फेल हुआ और आपको वो पॉइंट नहीं करने, रिपीट नहीं करने, ताकि आप अपनी लाइफ में सक्सेस हो। ठीक है, क्योंकि अपने आप पे मत एक्सपेरिमेंट करो। मैंने बहुत सारे अपने आप पे एक्सपेरिमेंट कर रखे हैं, तो आप मत करो, आप दूसरों की बात सुनो, आगे बढ़ो। ठीक है, बेस्ट ऑफ लक, आगे नेक्स्ट मिलते हैं। Thank you so much.